तो हेलो दोस्तों, इलेक्ट्रॉनिक्स वर्क यूट्यूब चैनल में एक बार फिर से स्वागत है दोस्तों। तो आज का वीडियो दोस्तों एक LG company का 21 इंच का अल्ट्रा स्लिम CRT TV है, इसका PCB repairing video है दोस्तों। ये वीडियो अगर आप नए टेक्नीशियन हैं तो पूरा वीडियो जरूर देखना दोस्तों। तो ये रहा दोस्तों हमारा PCB, जिसका कंपोनेंट डिटेल में पीछे आपको दिखा चुका हूँ। तो आइए दोस्तों इसका हम सबसे पहले दिखाते हैं आपको इसमें प्रॉब्लम क्या है। तो जैसा कि देख सकते हैं दोस्तों, इस PCB में लगा हुआ मेन फ्यूज ब्रस्ट हो चुका है, इसका फ्यूज जल चुका है दोस्तों, देख सकते हैं। और इसमें लगा हुआ STR जो कि पावर सप्लाई में लगा होता है दोस्तों, वो भी हमारा बर्न हो चुका है, देख सकते हैं STR भी फट गया है इसमें। तो आइए दोस्तों सबसे पहले इसमें हम नया फ्यूज डालेंगे दोस्तों, उसके बाद नया STR डाल के फिर हम इसका वोल्टेज चेक करेंगे और देखेंगे आगे क्या क्या इसमें प्रॉब्लम है। तो वीडियो पूरा ज़रूर देखना है दोस्तों, ये वीडियो आप स्किप करके मत देखना, वीडियो पूरा ज़रूर देखना दोस्तों। तो देख सकते हैं दोस्तों मैं इसमें नया फ्यूज़ लगा दिया हूँ। और STR निकालने से पहले सबसे पहले दोस्तों ये कैपेसिटर हमको निकालना होगा दोस्तों, जो कि 500 वोल्ट का होता है, मेन फिल्टर कैपेसिटर। तो आइए दोस्तों बिना देरी किए ये फिल्टर कैपेसिटर भी मैं निकाल लेता हूँ और उसके बाद मैं STR निकाल लूँगा। देख सकते हैं दोस्तों STR बुरी तरीक़े से बर्न हो चुका है। तो वीडियो में बने रहे दोस्तों, मैं एक एक करके सारे कंपोनेंट में दिखाऊंगा ये वीडियो में आपको। देख सकते हैं दोस्तों मैं STR का पेज खोल लिया हूँ। तो देख सकते हैं दोस्तों मैं STR निकाल चुका हूँ। अब PCB को मैं अच्छी तरह से क्लीन करूँगा। जहाँ पे मैं पुराना STR लगा था उसी जगह पे हमें नया STR भी लगाना है। तो मैं PCB को साफ़ कर लिया हूँ। और ये रहा हमारा दोस्तों पुराना वाला STR, देख सकते हैं कितने बुरी तरीक़े से ये बस्ट हो चुका है। तो इस पुराने वाले STR का नंबर देख सकते हैं दोस्तों, इस पुराने वाले STR का नंबर दोस्तों 6554A है। इसके जगह पर हम नया STR भी सेम नंबर का डालेंगे दोस्तों। तो वीडियो में बने रहे आप लोग। दोस्तों बहुत सारे टेक्नीशियन इसमें STR लगाने के बजाय इसमें मॉड्यूल लगा देते हैं, जो कि चाइना मॉड्यूल होता है। ये ठीक बात नहीं है दोस्तों, इसमें आप नया STR ही लगाएंगे, क्योंकि ये STR market में मिल जाता है दोस्तों। तो देख सकते हैं दोस्तों ये हमारा नया STR है, इसका नंबर मैं दिखाता हूँ आपको। देख सकते हैं इसका सेम नंबर है दोस्तों 6554A, W6554A। ये STR market में मिल जाता है दोस्तों। अच्छा होगा इसमें आप STR ही लगाएंगे, इसमें मॉड्यूल लगा के भी आप टिक कर सकते हैं, लेकिन STR लगाएंगे तो ये अच्छा काम करेगा दोस्तों। तो आइए दोस्तों सबसे पहले मैं अपने मोबाइल के कैमरा को अच्छी तरीके से सेट कर लिया हूँ, ताकि वीडियो दिखाने में कोई प्रॉब्लम ना आए। तो देख सकते हैं दोस्तों अब मैं STR लगाऊंगा।
ये वीडियो थोड़ा लंबा ज़रूर होगा दोस्तों, लेकिन नए टेक्नीशियन के लिए काफ़ी हेल्पफुल होगा। देख सकते हैं दोस्तों, STR लगाने से पहले मैं इसमें हीट कंपाउंड लगा रहा हूँ। ये हीट कंपाउंड लगाने से दोस्तों हमारा STR जब हीट होगा तो इसका गर्मी दोस्तों हीट सिंक में अच्छे तरीके से ट्रांसफ़र हो जाता है। ये हीट कंपाउंड पेस्ट अगर आपके पास हो तो आप ज़रूर लगा दीजिएगा दोस्तों, अगर ना हो तो भी चलेगा, कोई दिक्कत नहीं है। देख सकते हैं दोस्तों, थर्मल ग्रीस भी इसे बोलते हैं। तो आइए दोस्तों, मैं STR को PCB में इंस्टॉल कर रहा हूँ। देख सकते हैं दोस्तों। दोस्तों ये वीडियो अगर आप पूरा देखेंगे तभी आपको समझ आएगा, स्किप करके वीडियो मत देखना दोस्तों। तो देख सकते हैं दोस्तों, मैं STR को PCB में इंस्टॉल कर दिया हूँ। अब इसमें लगा हुआ स्क्रू दोस्तों अच्छे तरीके से हमें टाइट करना पड़ेगा, स्क्रू को हमें ढीला नहीं छोड़ना है दोस्तों। तो वीडियो में दोस्तों आप आखिरी तक बने रहे, मैं एक एक चीज़ आपको दिखा रहा हूँ दोस्तों। देख रहे हैं दोस्तों, मैं स्क्रू को टाइट कर रहा हूँ। तो देख सकते हैं दोस्तों, मैं STR को इंस्टॉल कर चुका हूँ और इसके पिनों को भी PCB में सोल्ड कर चुका हूँ। देख सकते हैं आप लोग। देख रहे हैं दोस्तों, मैं PCB को अच्छे तरीके से क्लीन भी कर चुका हूँ सोल्डिंग करके। तो आगे दोस्तों इसमें 450 वोल्ट का जो मैंने कैपेसिटर में निकाला था दोस्तों, मेन फिल्टर कैपेसिटर, वो वाला कैपेसिटर दोस्तों इसमें फिर से हम लगा देंगे। और उसके बाद दोस्तों इसमें पावर दे के चेक करेंगे कि हमारा वोल्टेज बन रहा है या अभी भी कोई सा पार्ट ख़राब है दोस्तों। तो वीडियो देखते रहे दोस्तों आप आखिरी तक। आगे दोस्तों इसमें हम पावर इन केबल लगा रहे हैं, देख रहे हैं आप लोग। उसके बाद दोस्तों इसमें पावर दे के मैं चेक करूँगा कि हमारा वोल्टेज बन रहा है कि नहीं बन रहा है। तो आइए दोस्तों वीडियो में बने रहे आप, अभी मैं आपको चेक करके दिखाता हूँ। तो आइए दोस्तों मैं वोल्टेज चेक करके दिखाता हूँ आपको। सबसे पहले मैं दोस्तों AC 220 voltage जो आता है, मेन AC voltage, वो मैं चेक करके दिखाता हूँ आपको। यहाँ पे देखिए दोस्तों, यहाँ पे मल्टीमीटर का रेंज थोड़ा कम था दोस्तों, यहाँ पे 230-32 वोल्टेज आ रहा है, देखो AC देख सकते हैं दोस्तों। नेक्स्ट दोस्तों 450 वोल्ट का जो फिल्टर कैपेसिटर है वहाँ पे मैं वोल्टेज चेक कर रहा हूँ। 330 वोल्टेज DC यहाँ पे मिलना चाहिए, देख सकते हैं दोस्तों यहाँ पे 330 वोल्टेज आ रहा है। आइए दोस्तों अब मैं सेकेंडरी साइड इसका देख सकते हैं, 110 वोल्ट वाले टेपिंग पे मैं वोल्टेज चेक कर रहा हूँ। यहाँ पे हमारा 110 वोल्ट दोस्तों मिसिंग है, जो कि STB+ होता है। यहाँ पे कोई वोल्टेज नहीं आ रहा है, देख सकते हैं दोस्तों। इसका मतलब हमारा अभी पावर सेक्शन काम नहीं कर रहा है, यहाँ पे स्विचिंग नहीं हो रहा है दोस्तों।
तो PCB के इस सेक्शन में काम करने से पहले देखिए दोस्तों, इसमें 450 वोल्ट का जो फिल्टर कैपेसिटर है वहाँ पे वोल्टेज स्टोर रहता है। मैं 100 वाट लैंप की सहायता से इस फिल्टर को डिस्चार्ज कर लूँगा, अन्यथा हमें शॉक लग सकता है। तो आइए दोस्तों, इसमें लगे हुए एक एक कंपोनेंट को मैं अब चेक करके दिखाता हूँ हमारा STR काम क्यों नहीं कर रहा है। तो देखिए दोस्तों, मैं एक बार फिर पावर ऑन कर दिया हूँ। अब मैं फिर STR के पिनों पे वोल्टेज चेक करूँगा। फिल्टर पे देखिए दोस्तों, यहाँ पे 330 वोल्ट प्रेजेंट है। STR को फर्स्ट टाइम ऑन करने के लिए इसके 3 नंबर पिन को 10 से लेकर 15 वोल्ट की ज़रूरत पड़ती है। और ये वोल्टेज देखिए दोस्तों 20 वोल्ट AC से लिया जाता है। देखिए दोस्तों, यहाँ पे एक डायोड लगा के और उसके आगे दो हाई वैल्यू का रेजिस्टेंस सीरीज में लगा के लिया जाता है। तो यहाँ पे मैं वोल्टेज चेक कर रहा हूँ। देखिए दोस्तों, डायोड के पहले सिरे पे 109.10 वोल्टेज प्रेजेंट है और इसके दूसरे सिरे पे 109.10 वोल्टेज यहाँ पे प्रेजेंट है। और यहाँ पे देखिए दोस्तों, यहाँ पे एक रेजिस्टेंस लगा है। रेजिस्टेंस के आगे यहाँ पे देखिए दोस्तों 50-52 वोल्टेज यहाँ पे भी प्रेजेंट है। और सीरीज में एक और रेजिस्टेंस लगा है, यहाँ पे कोई वोल्टेज नहीं है। देखिए दोस्तों, और उस रेजिस्टेंस के दूसरे वाले सिरे पे वोल्टेज प्रेजेंट है और आगे वाले सिरे पे कोई वोल्टेज नहीं है। यहाँ पे कोई वोल्टेज नहीं है। और ये वोल्टेज देखिए दोस्तों, यहाँ पे सीधे हमारा STR के 3 नंबर पिन पे जाता है, लेकिन यहाँ पे कोई वोल्टेज नहीं है, वोल्टेज ड्रॉप हो रहा है। या हो सकता है दोस्तों हमारा ये रेजिस्टेंस ख़राब हो। तो आइए दोस्तों, इन दोनों रेजिस्टेंस को मैं सर्किट में से बाहर निकाल के फिर मैं चेक करूँगा। तो वीडियो देखते रहे आप दोस्तों। तो देख सकते हैं दोस्तों, मैं दोनों रेजिस्टेंस को बाहर निकाल लिया हूँ। इन दोनों रेजिस्टेंस का वैल्यू सेम है, 99K का है। देख सकते हैं दोस्तों, मैं आपको इसका वैल्यू भी मैं दिखा दिया हूँ और इसका लोकेशन भी मैं आपको दिखा दिया हूँ। अब हम इन दोनों रेजिस्टेंस का मल्टीमीटर से वैल्यू चेक करेंगे। देखिए दोस्तों, मैं आपको दिखा रहा हूँ। पहले रेजिस्टेंस का वैल्यू 99K, यानी पहला रेजिस्टेंस हमारा ओके है। और दूसरा रेजिस्टेंस, इसका भी वैल्यू देखिए दोस्तों 99, यानी दूसरा रेजिस्टेंस भी हमारा ओके है। आगे दोस्तों मैं इसमें सर्किट में अब मैं चेक करूँगा कहीं पे हमारा तीसरा पिन कहीं ग्राउंड से शॉर्ट तो नहीं है, तभी हमारा वोल्टेज ड्रॉप हो रहा है। देखिए दोस्तों, हमारा मल्टीमीटर को मैं कंटिन्यूटी रेंज पे कर लिया हूँ।
अब मैं यहाँ पे शॉर्टिंग चेक करूँगा। तो देख सकते हैं दोस्तों, मल्टीमीटर हमारा बीप की आवाज़ कर रहे हैं, यानी तीसरा पिन हमारा पूरा ग्राउंड से शॉर्ट है, 00 ओम बता रहा है यहाँ पे इसका रेजिस्टेंस वैल्यू। और ये देखिए दोस्तों, यहाँ पे एक जीनर डायोड लगा है जिसका लोकेशन ZD801 है और 33 वोल्ट का ये जीनर डायोड है। ये जीनर डायोड हमारा शॉर्ट हो चुका है। आइए दोस्तों, इसको हम सर्किट से निकालते हैं, फिर मैं आपको दिखाता हूँ। देख सकते हैं मैं डिसोल्डरिंग विक से इस जीनर डायोड को निकाल रहा हूँ। उसके बाद मैं आपको फिर से कंटिन्यूटी चेक करके दिखाता हूँ, तो वीडियो में आप बने रहे दोस्तों। देख सकते हैं दोस्तों, अब मैं यहाँ का कंटिन्यूटी चेक कर रहा हूँ। अब यहाँ पे कोई हमारे 00 ओम नहीं बता रहा है। देख सकते हैं दोस्तों, अब यहाँ पे ग्राउंड से हमारा शॉर्टिंग ख़त्म हो चुका है, यानी ये जीनर डायोड हमारा शॉर्ट था, यही वो जीनर डायोड है। अब मैं इसको बाहर निकाल के चेक कर रहा हूँ। देखिए दोस्तों, यहाँ पे 00 ओम बता रहा है, यानी ये जीनर डायोड हमारा ख़राब हो चुका था। तो आइए दोस्तों, अब मैं ये दोनों रेजिस्टेंस जो मैं बाहर निकाला था उसको मैं सर्किट में लगा के फिर मैं वोल्टेज चेक करूँगा। तो देख सकते हैं दोस्तों, मैं सर्किट में ये दोनों रेजिस्टेंस लगा दिया हूँ और इन दोनों पिनों को सोल्ड भी कर चुका हूँ। देख सकते हैं दोस्तों, और ये वाला जीनर डायोड मैं निकाल दिया हूँ। ये दोस्तों प्रोटेक्शन के लिए लगा होता है। और पीसीबी को मैं अच्छे तरीके से क्लीन भी कर लेता हूँ थिनर या पेट्रोल से। देख सकते हैं दोस्तों, मैं पीसीबी को साफ़ कर रहा हूँ थिनर से। और उसके बाद मैं इसमें पावर इन करके फिर मैं देखता हूँ हमारा काम बना कि नहीं बना, या अभी भी कहीं प्रॉब्लम है। यहाँ पे देखिए दोस्तों, यहाँ पे हमारा वोल्टेज आ चुका है। और आइए दोस्तों, मैं EST 110 volt वाले पिन पे वोल्टेज चेक करता हूँ। यहाँ पे अभी भी हमारा वोल्टेज नहीं बना है, इसका मतलब दोस्तों अभी भी कहीं प्रॉब्लम है, अभी भी हमारा प्रॉब्लम बाकी है। देखिए दोस्तों, यहाँ पे कोई सा वोल्टेज तैयार नहीं हो रहा है, इसका मतलब हमारा STR अभी स्विचिंग नहीं कर रहा है। आगे देखिए दोस्तों, मैं इसमें लगा हुआ एक एक कंपोनेंट को मैं चेक करूँगा अब। तो सबसे पहले दोस्तों यहाँ पे हमें सारे रेजिस्टेंस को चेक करना होगा। देखिए दोस्तों, यहाँ पे एक रेजिस्टेंस लगा है, यहाँ पे मैं इस रेजिस्टेंस को चेक कर रहा हूँ जो कि 5.2K का होता है। यहाँ पे लगा हुआ लोकेशन R844 5.2K का है। ये रेजिस्टेंस है। ये रेजिस्टेंस हमारा ओपन दिखा रहा है। इसका वैल्यू दोस्तों हाई हो चुका है। तो आइए दोस्तों मैं इस रेजिस्टेंस को सर्किट से बाहर निकाल के चेक करता हूँ, फिर इसका एग्जैक्ट वैल्यू हमें पता चल पाएगा। दोस्तों यूट्यूब पर आपको इस तरीके से कोई नहीं सिखाएगा। मेरे वीडियो में दोस्तों एक एक चीज़ को बताया जाता है, एक एक कंपोनेंट को आपको जानकारी दिया जाता है। ऐसा नहीं जो फटाफट दिखा दिया आपने मैं ठीक कर लिया, ऐसा नहीं है। देख सकते दोस्तों मैं ये वाला रेजिस्टेंस बाहर निकाल रहा हूँ। अब मैं बाहर निकाल के फिर इसका एग्जैक्ट वैल्यू हमें पता चल पाएगा। देख रहे हैं दोस्तों, ये रहा दोस्तों हमारा ये वाला रेजिस्टेंस, मैं बाहर निकाल लिया हूँ। इसका वैल्यू दोस्तों आइए फिर चेक करते हैं बाहर निकाल के। देख सकते हैं दोस्तों इसका वैल्यू देखिए दोस्तों, यहाँ पे कोई सा वैल्यू नहीं बता रहा है, यानी ये रेजिस्टेंस हमारा ओपन हो चुका है। इसकी जगह हमें नया रेजिस्टेंस लगाना पड़ेगा। ये रहा हमारा नया रेजिस्टेंस जो कि सेम वैल्यू का है, 5.2K का है। आइए दोस्तों मैं जल्दी से ये रेजिस्टेंस लगा के इसके पिनों को सोल्ड करके मैं आपको दिखा देता हूँ। तो देख रहे हैं दोस्तों मैं सर्किट में न्यू वाला रेजिस्टेंस लगा दिया हूँ और इसके पिन को मैं सोल्ड कर रहा हूँ। दोस्तों अगर ये वीडियो आपको अच्छा लग रहा है या कुछ सीखने को मिल रहा है नया, तो ये वीडियो को लाइक करना मत भूलिएगा। आगे दोस्तों मैं इसका रेजिस्टेंस वैल्यू चेक करूँगा सर्किट में लगे हुए ही। देखिए दोस्तों इसका वैल्यू यहाँ पे 5.4K दिखा रहा है। यहाँ पे हमारा 5.2K resistance लगा था। कोई नहीं चलेगा दोस्तों, 5.2K की जगह 5.4K भी चल जाएगा, देख सकते हैं दोस्तों। तो आइए दोस्तों अब मैं इसमें पावर ऑन करके फिर मैं आपको वोल्टेज चेक करके दिखाता हूँ। तो सबसे पहले देखिए दोस्तों फिल्टर पे यहाँ पे 330 वोल्ट हमारा आ गया है और STB+ 110 volt की जगह पे देखिए दोस्तों अभी भी हमारा वोल्टेज नहीं बना है। इसका मतलब अभी भी हमारा पावर सप्लाई काम नहीं कर रहा है। प्रॉब्लम अभी सेम है, देख सकते हैं दोस्तों कोई भी वोल्टेज हमारा अभी नहीं बन रहा है, अभी भी इसमें प्रॉब्लम है। आइए दोस्तों अब मैं फिर से आपको दिखाता हूँ आगे कहाँ पे क्या प्रॉब्लम है। तो सबसे पहले देखिए दोस्तों ये मेन फिल्टर कैपेसिटर को मैं डिस्चार्ज कर लिया हूँ जो कि 450 वोल्टेज का है। आगे देखिए दोस्तों ये मैं इसके आगे एक और रेजिस्टेंस लगा है, देख सकते हैं दोस्तों, यहाँ पे एक रेजिस्टेंस लगा है जिसका वैल्यू 0 ओम है। ये वाला रेजिस्टेंस हमारा ठीक है। इसके आगे देखिए दोस्तों, एक और रेजिस्टेंस लगा है जिसका लोकेशन R838 है। 222 ओम का ये रेजिस्टेंस है। आइए दोस्तों, मैं इसका वैल्यू चेक करता हूँ। देखिए दोस्तों, यहाँ पे हमारा कोई वैल्यू नहीं बता रहा है। ये रेजिस्टेंस मैं बाहर निकाल के चेक करूँगा। वीडियो में बने रहे दोस्तों। मैं ये वाला रेजिस्टेंस बाहर निकाल रहा हूँ। देख सकते हैं दोस्तों, मैं ये रेजिस्टेंस को बाहर निकाल रहा हूँ और बाहर निकाल के मैं इसका वैल्यू चेक करूँगा, जो कि 222 ओम का ये रेजिस्टेंस है। इसमें दोस्तों STR bast होने के कारण बहुत सारे कंपोनेंट ख़राब हो गए हैं। जब STR bast होता है तो उसके सारे पिन आपस में शॉर्ट हो जाते हैं और इसमें लगे हुए कंपोनेंट को भी ख़राब कर देते हैं। तो देखा दोस्तों, इस सर्किट में हमारे कितने सारे कंपोनेंट ख़राब निकले। बहुत सारे टेक्नीशियन दोस्तों इस पावर सप्लाई को Repair करने के बजाय इसमें मॉड्यूल लगा के काम चला देते हैं। तो देख सकते हैं दोस्तों, मैं इस रेजिस्टेंस को बाहर निकाल के चेक कर रहा हूँ, ये हमारा कोई वैल्यू नहीं बता रहा है, जबकि ये 222 ओम का रेजिस्टेंस है। इसकी जगह पे हमें एक नया रेजिस्टेंस लगाएंगे 222 ओम का ही। तो ये रहा दोस्तों हमारा नया रेजिस्टेंस, जो कि सेम वैल्यू का है, 220 22 ओम का है। देख सकते हैं दोस्तों, 220 ओम का ये नया रेजिस्टेंस है। आइए दोस्तों, ये वाला रेजिस्टेंस मैं सर्किट में लगा के फिर मैं आपको वोल्टेज चेक करके दिखाता हूँ कि अभी हमारा पावर सप्लाई काम कर रहा है कि नहीं कर रहा है, या अभी कहीं प्रॉब्लम है। ये न्यू वाला रेजिस्टेंस को मैं PCB में सोल्ड कर रहा हूँ और आगे दोस्तों मैं अब इसमें वोल्टेज चेक करूँगा। तो वीडियो में बने रहे दोस्तों। इस तरीक़ा से आपको एक एक चीज़ मैं दिखा रहा हूँ आपको। तो आइए दोस्तों, अब मैं फिर से वोल्टेज चेक करता हूँ इतने सारे कंपोनेंट बदलने के बाद। ये STB+ pin पे देखिए दोस्तों, अब हमारा वोल्टेज बन रहा है 146 वोल्टेज के करीब आ रहा है, जो कि सेट हमारा अभी नो लोड कंडीशन पे है। तो देखा दोस्तों, हमारा पावर सप्लाई वोल्टेज तैयार कर रहा है, यानी पावर सप्लाई हमारा ठीक हो चुका है। बाकी वोल्टेज भी हमारा बन रहा है, यहाँ पे 14-15 वोल्टेज भी हमारा बन रहा है। देख सकते हैं दोस्तों, अलग अलग सेक्शन के लिए जितने भी वोल्टेज चाहिए सारा वोल्टेज हमारा बनना शुरू हो चुका है। तो देखा दोस्तों, इतने सारे मशक्क़त करने के बाद हमारा पावर सप्लाई ठीक हो चुका है।
तो फाइनली दोस्तों इतने सारे कंपोनेंट बदलने के बाद हमारा STR section working में आ गया है, देख सकते हैं दोस्तों। आइए दोस्तों मैं STR के सारे पिन पे आपको मैं वोल्टेज चेक करके दिखाता हूँ। तो सबसे पहले फर्स्ट पिन पे हमें वोल्टेज फ्लक्चुएशन के रूप में मिल रहा है, यहाँ पे कोई स्थिर वोल्टेज नहीं है, देख सकते हैं दोस्तों। इसके बाद इसके दूसरा पिन पे यहाँ पे भी कोई वोल्टेज नहीं है। तीसरा पिन पे देखिए दोस्तों यहाँ पे 14.6 वोल्टेज मिल रहा है। इसके बाद चौथा पिन पे 3.6 वोल्टेज मिल रहा है और इसके पांचवें पिन पे 1.8 वोल्टेज मिल रहा है और छठे पिन पे कोई वोल्टेज नहीं है। तो देख सकते हैं दोस्तों मैं आपको सारा जानकारी दे चुका हूं इस वीडियो में। तो धन्यवाद दोस्तों वीडियो पूरा देखने के लिए। अगर आप नए हैं तो चैनल को ज़रूर से ज़रूर सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा दोस्तों। धन्यवाद।